जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है चाडुल, आप देख रहे हैं WarroomClasses। तो आज हम आ गए हैं हमारे चैप्टर नंबर सेकंड पॉलिनोमियल की exercise 2.2 को लेके। तो इसमें हमारे दो टाइप के क्वेश्चंस हैं। एक टाइप में हम हमारे कुछ पार्ट्स हैं उनको हम सोल्व करेंगे, एक बार आपको कॉन्सेप्ट समझा देंगे, फिर उसकी आपको प्रैक्टिस करते रहना है, साथ के साथ क्वेश्चन सोल्व करना है ताकि आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। तो बिना किसी देरी के चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन आ जाता है, find the zeros of the following quadratic polynomials and verify the relation between the zeros and the coefficients। तो पहले हमें क्या करना है, जीरोस को फाइंड करना है। 2.1 में हमने ग्राफ पे देखा था कैसे हमने जीरोस निकाली थी। इसमें हम चेक करेंगे हमें जीरोस अगर पॉलिनोमियल दिया तो उसमें कैसे निकालें। तो हमें इसमें जीरो पता लग जाएगी, एक्स की वैल्यू पता लग जाएगी कि किस पे ये पॉलिनोमियल जीरो बन रहा है, तो वो हमारी क्या होती है, जीरोस। फिर हम रिलेशन वेरीफाई करेंगे, इनके रिलेशन है मैं अभी आपको बताऊंगा क्या क्या रिलेशन है। अगर वो वेरीफाई कर रहे हैं तो वो उसके पॉलिनोमियल के जीरोस हैं, अगर वेरीफाई नहीं कर पाएंगे तो हमारे हम उससे चेक कर सकते हैं कि ये इस पॉलिनोमियल के जीरोस नहीं है। बट इसमें तो हम पहले निकाल रहे हैं तो वेरीफाई हो ही जाना चाहिए, अगर वेरीफाई नहीं हो रहा तो आपने जीरोस गलत निकाले हैं। तो ये एक हिंट है, मतलब क्वेश्चन सोल्व करने के लिए आसान ट्रिक है। तो स्टार्ट करते हैं। हमारे पास क्वेश्चन है x square minus two x minus eight. तो इसको जीरो के इक्वेट करेंगे। पहले तो हम पॉलिनोमियल को जीरो के इक्वल करना है ना, तो हम इसको इक्वेट कर दिया जीरो के। अब जो हमारे ये बीच वाली मिडल टर्म है ना, इसको स्प्लिट करना पड़ता है। स्प्लिट कैसे करेंगे, जो हमारा ये है ना, ये प्रोडक्ट ऑफ, एक होता है product of coefficients. Product of coefficient हमारा क्या आ रहा है यहाँ पे माइनस एट। प्रोडक्ट में हम किसको किससे मल्टीप्लाई करते हैं, इसका जो कोफिशिएंट है एक्स स्क्वायर का और कांस्टेंट को, और सम में क्या लेते हैं हम, सम ऑफ कोफिशिएंट में जो हमारा मिडल टर्म है ना उसके कोफिशिएंट को हम सम में लेते हैं माइनस टू। तो हमें माइनस टू एक्स को ऐसे स्प्लिट करना है कि हमारा उस उन दो नंबर को प्रोडक्ट करें तो हमारा प्रोडक्ट ऑफ कोफिशिएंट आ जाए, उनका सम करें तो हमारा सम ऑफ कोफिशिएंट यानी माइनस टू आ जाए। तो इसको हम करते हैं। मेरे दिमाग में एक सिंपल सा आया कि एट किसका मल्टीपल हो सकता है, फोर टू ज़ा एट और फोर में से टू गया टू आ रहा है, बस इतना देख लिया ना, फिर आपका साइन का फंडा अपने आप ऐसे घुमा फिरा के करेंगे, हमारा क्लियर हो जाएगा। जैसे एक्स स्क्वायर माइनस, यहाँ पे मैं पहले लिखूंगा four x plus two x minus plus minus होएगा, जो बड़ा है उसका साइन आएगा, तो minus four x plus two x minus two x sum दे रहा है, इनको मल्टीप्लाई करेंगे minus four into two, minus four into two हमारा क्या आएगा माइनस एट, यानी प्रोडक्ट भी हमारा क्या है सही दे रहा है। तो ये हमारा स्प्लिट हो चुका है। स्प्लिट होने के बाद ऐसे लिख देंगे, जो हमारा इनमें से कॉमन होगा उसे कॉमन लेंगे, इसमें से x कॉमन ले लेता हूं मैं, तो हमारा बचा x माइनस फोर, इसमें से टू कॉमन ले लेता हूं तो हमारा बचा x माइनस फोर, तो ये जीरो। तो x माइनस फोर यहाँ से कॉमन ले लिया और दूसरा क्या बचा, x प्लस टू ज़ीरो। अब पहले इसको जीरो के इक्वेट कर देंगे तो x की वैल्यू फोर, अब इसको जीरो के इक्वेट करेंगे तो x की वैल्यू माइनस टू। तो जो ये x की वैल्यू आई है ये हमारी क्या आ गई, जीरोज। तो हमारी दो जीरोज आ गई क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो दो ही जीरो आएंगी, तो हमारी दो जीरोज क्या आ गई है, फोर और माइनस टू। अब इसको वेरीफाई करते हैं। वेरीफाई करने के लिए ना एक ये होता है, हमारी स्टैंडर्ड इक्वेशन ये होती है क्वाड्रेटिक, और इसमें हम लिखते हैं sum, sum of zeros. Sum of zeros किसके इक्वल होता है, माइनस बी बाय ए, और एक होता है हमारा प्रोडक्ट, और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस किसके इक्वल होता है हमारा, सी बाय ए। और सम ऑफ जीरोस यानी जो हमारी जीरोस आई अल्फा बीटा मान लेते हैं, मा-, देखो मैंने इसको मान लिया अल्फा, इसको मान लिया बीटा, नाम कुछ भी दे सकते हैं, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, हमें सम करना है सम ऑफ जीरोस, और प्रोडक्ट में प्रोडक्ट करना है अल्फा इंटू बीटा। अगर ये सेम आ गए तो वेरीफाई हो जाएगा, सेम नहीं आए तो पक्का आपने कहीं गलती की है तो उसे ठीक कीजिएगा। चेक करते हैं, sum, sum equal to minus B by A, और बी हमारा यहाँ इसके अकॉर्डिंग और इसमें चेक करें तो क्या है, माइनस टू, तो माइनस साइन पहले बाहर, फिर बी की वैल्यू क्या है माइनस टू, और ए की वैल्यू यहाँ ये वाली लेनी है, A is equal to one है तो वन, तो हमारा क्या आ गया टू। अब अल्फा प्लस बीटा क्या आ रहा है, अल्फा प्लस बीटा को भी चेक करते हैं, alpha plus beta four minus two, two आ रहा है, तो क्या वेरीफाई हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है। सम किया तो भी टू आ रहा है, और माइनस बी बाई ए किया तो भी टू आ रहा है, तो हमारा सम ऑफ जीरोस तो वेरीफाई हो गया। अब प्रोडक्ट ऑफ जीरोस चेक करते हैं, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस ये होता है सी बाई ए, सी हमारा ये वाला टर्म होगी, देख रहे हैं, कंपेयर करते रहना है, कंपेयर करने से हमें मिलेगा ए बी सी की वैल्यू। सी हमारा माइनस एट, ए की वैल्यू वन थी तो ये आ गया माइनस एट, और अल्फा इंटू बीटा, अल्फा हमारा था फोर, बीटा माइनस टू, तो फोर इंटू माइनस टू क्या आ रहा है माइनस एट, तो ये भी प्रूफ हो रहा है। तो sum of zeros product of zeros verify हो गया, तो हमारा क्या है आंसर आ गया। क्वेश्चन को समझे हैं आप कैसे करना है। पहले हमें उसकी जीरोस फाइंड करनी है। जीरोस फाइंड करने के लिए जो हमारी एक्स का कोफिशिएंट है उसको स्प्लिट करना है, देन कॉमन लेना है, तो एक्स की जो जो टर्म्स होगी उनको जीरो के इक्वेट कर देना है। दो हमारे जीरोस आ जाएंगे क्योंकि क्वाड्रेटिक है, दो जीरोस आ गए तो सम ऑफ जीरोस का minus B by A equal to sum of zeros equate करके चेक करना है।
आ रहा है सही, बढ़िया बात है। Product of zeros C by A के इक्वेट करके चेक करना, आ रहा है सही, बिल्कुल बढ़िया बात है। कहीं क्योंकि ऐसे क्वेश्चन में क्या है वेरीफाई करना, अगर आपने पहले जीरोज निकाल के और वेरीफाई नहीं हो रहा ना तो आपकी जीरो कहीं गलत आई है, तो पहले अच्छे से करना है, वेरीफाई हो जाएगा जीरो सही आई है तो। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, स्टेप वाइज जाना है। अब इसके कुछ पार्ट्स हैं उनको मैं करके दिखाता हूँ ताकि जो मैंने अभी बताया है आपका कॉन्सेप्ट वो स्ट्रोंग हो चुके, ग्रिप बन सके कि क्या क्या स्टेप्स हैं आपके दिमाग में, वो स्टेप्स पूरे फिट हो जाने चाहिए। नेक्स्ट पार्ट पे बढ़ते हैं। हमारा क्वेश्चन है four S square minus four S plus one. पिछले क्वेश्चन में एक्स था, इसमें एस आ गया, तब क्या कुछ बिगड़ा? नहीं नहीं, वेरिएबल तो कोई भी हो सकता है ना, वेरिएबल हमारा कुछ भी हो सकता है, पर ये क्वाड्रेटिक है ना, फोर एस स्क्वायर, एस की पावर टू है यानी सेकंड डिग्री में, तो ये हमारी क्वाड्रेटिक है, हमें कुछ ध्यान ही नहीं देना, वैसे स्प्लिट करना है एस वाली को वन डिग्री वाली को, इसको जीरो के इक्वेट किया, स्प्लिट करना है, आंसर लाना है। अब देखिए मैं स्प्लिट कैसे करता हूँ। प्रोडक्ट हमारा क्या है, एस स्क्वायर का कोफिशिएंट इंटू कांस्टेंट फोर, सम हमारा क्या है, सम हमारा है ये माइनस फोर। तो अब हमें ऐसे नंबर देखने हैं कि प्रोडक्ट तो फोर आ जाए और हमारा सम क्या है माइनस टू आए। क्या कुछ ऐसे नंबर हो सकता है? सोचिए सोचिए। हाँ, minus two into minus two, minus minus cancel हो जाएगा, minus two into minus two क्या आ गया हमारा, फोर आ गया। Minus two plus minus two, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, साइन माइनस रहेगा, माइनस फोर। ऐसे आपको दिमाग में सोचना है, दिमाग में नहीं सोचना तो हिट एंड ट्रायल करें ना, फोर के मल्टीपल चेक करें, फोर वन जा फोर हो रहा है, पर फोर का प्लस करेंगे कहीं फोर नहीं आ रहा, तो टू पे गए हम, टू इंटू टू फोर तो बन रहा है, मल्टीप्लाई बाई फोर आ रहा है, ऐसे। तो अब इसको मैं स्प्लिट कर देता हूँ, आप देखिए क्वेश्चन मैं कैसे कर रहा हूँ, minus two S minus two S, doubt हो रहा है ना कैसे लिखा मैंने, आप वेरीफाई कर सकते हैं। सम करने पे हमारा इसका सम करने पे क्या आ रहा है, माइनस फोर, इन दोनों का प्रोडक्ट करेंगे फोर आ रहा है, तो बिल्कुल सही किया आपने, बिल्कुल इस पर शक नहीं होना चाहिए कि मैंने गलत किया है नहीं किया। आपको जो एक बार बता दिया कंसेप्ट अच्छे से करना है वो। अब इसमें क्या है, एस कॉमन ले लेते हैं शुरू में, तो यहाँ पे नहीं टू एस लेता हूँ। टू एस मैंने क्यों लिया, क्योंकि देखिए फोर टू का मल्टीपल है, टू भी टू का मल्टीपल है, तो टू एस लूंगा ना मेरे को कहीं आसानी हो, तो टू एस लिया तो एक एस बच जाएगा यहाँ पे, टू से फोर को मल्टीप्लाई किया तो टू बचेगा, टू एस का यहाँ पे वन बचेगा। अब इसमें से कोई कॉमन नहीं दिख रहा, पर वन तो सब में कॉमन हो सकता है ना, वन मल्टीप्लाई हो रहा है, तो माइनस वन मैं कॉमन ले लूंगा, तो यहाँ पे भी टू एस बचेगा, माइनस वन बचेगा। अब देखिए दोनों में ये कॉमन आ रहा है, इसको कॉमन लीजिए फिर से, बिल्कुल स्टेप से चलना है, आंसर बिल्कुल आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। पर इसमें आपको दिख रहा है दोनों रूट्स या जीरोज क्या हमारी सेम आ रही है, क्योंकि दोनों सेम बन रहे हैं, तो हमारे दोनों जीरोज क्या है, one by two, one by two. हमें क्या है सेम आने दो भाई, हमारा सम और प्रोडक्ट वेरीफाई होना चाहिए, हमें तो उससे मतलब है। अब चेक करते हैं सम ऑफ जीरोज, वेरीफाई करने हैं। सम ऑफ जीरोज क्या मैंने क्या बताया था, माइनस बी बाई ए और alpha plus beta is equal to minus b by a, minus b by a यानी बी, एक तो माइनस लगा दो, बी की वैल्यू क्या थी, ये ये इसको कंपेयर करना आपको इससे, ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में c is equal to zero, तो ये भी देखना है, यहाँ पे माइनस फोर है तो माइनस फोर ये है। अब ए चेक करना, ए यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे फोर है, फोर बाय फोर क्या आ रहा है, वन आ रहा है। और क्या सम हमारा अल्फा प्लस बीटा वन आ रहा है, हाफ प्लस हाफ वन आ रहा है, बिल्कुल सही। सम ऑफ जीरोज हमारा आ गया है, वेरीफाई हो गया। प्रोडक्ट ऑफ जीरोज करते हैं। कंसेप्ट एक ही है, प्रैक्टिस आपको करनी है अब साथ साथ, प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो भूल जाएंगे। Alpha into beta, c by a, c check कीजिए वहां से, सी हमारा है वन, ए हमारा है फोर, तो one by four, one by two into one by two, ये भी क्या आ रहा है वन बाय फोर। वाह भाई, प्रोडक्ट भी वेरीफाई हो गया, इससे अच्छी क्या बात हो सकती है। तो हमारे जीरोज आ गए, सम और प्रोडक्ट वेरीफाई हो गया कोफिशिएंट के साथ जीरोस, तो हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। ऐसे अब नेक्स्ट पार्ट पे बढ़ते हैं। थर्ड पार्ट, जीरो का इक्वेट किया, पर इसमें ना एक कैच है, बच्चे क्या हैं ये समझ गए हैं, अब जल्दी जल्दबाजी में करेंगे कि अरे भाई मिडल टर्म को स्प्लिट करना है, ए फर्स्ट और लास्ट को मल्टीप्लाई करके प्रोडक्ट है, बीच वाला सम आना चाहिए, जल्दी जल्दी करता हूँ, और वहीं गलती कर देंगे। अरे भाई चेक करो क्या स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखा है, देखो इसमें नहीं लिखा है। Six x square minus seven x आता है, पहले सेकंड डिग्री फिर फर्स्ट डिग्री फिर कांस्टेंट। अरे मैं जानता हूँ ये बहुत बच्चे सिली मिस्टेक करेंगे, मेरे टाइम पे जब मैं पढ़ा था ये वाला मैंने भी की थी, तो मैं क्यों झूठ बोलूँ आपसे, मैं जल्दबाजी में कर दिया था, बट आपको नहीं करना है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। एग्जाम में तो बिल्कुल मत करना। सम, सम बीच वाली term minus seven, product first और आखिरी का multiplication six into minus three कितना आ रहा है माइनस एटीन। तो अब आपको ऐसा नंबर सोचना है कि उनका सम या माइनस करके कुछ माइनस सेवन बचना चाहिए और मल्टीप्लाई करके एटीन आना चाहिए। तो सेवन किसके क्लोज है, नाइन और सिक्स के, but six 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 three जा होता है एटीन, बट सिक्स और थ्री क्या है नाइन आएगा, नहीं आ रहा, नाइन टू जा एटीन और नाइन में से टू गए सेवन, बिल्कुल सही, यही आपको लेके चलना है। सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस में नाइन एक्स, माइनस क्यों लगा रहा हूँ क्योंकि सेवन माइनस में है ना, तो बड़ा नंबर के साथ माइनस आएगा, plus two x minus three. देखो अब इनका सम करो, माइनस सेवन आ रहा है, आ रहा है, प्रोडक्ट करो minus nine into two minus eighteen आ रहा है, बिल्कुल सही। कॉमन लेना है, थ्री और सिक्स, थ्री सिक्स और नाइन थ्री के मल्टीपल है तो थ्री एक्स कॉमन लेता हूँ ना, मेरे को तो छोटे से छोटा करना है भाई, क्यों ज़्यादा बड़ा नंबर लूँ, मैं एक्स ले गए फिर सिक्स और नाइन में से फिर थ्री कॉमन ले रहा हूँ, एक ही बार लेते हैं ना, आलसी आदमी हम, स्टेप खाएंगे। थ्री एक्स, तो यहाँ पे आएगा आपका टू एक्स माइनस में थ्री प्लस में यहाँ पे कॉमन आ नहीं रहा, वन कॉमन ले लो भाई, वन राजा है राजा कॉमन लेने में, कॉमन ले लिया वन, कहीं से भी आ जाएगा वन कॉमन। अब इसको इसको कर दो कंबाइन, क्योंकि ये दोनों कॉमन आ रहे हैं, two x minus three, three x plus में वन। क्या जीरोज आई हैं, अल्फा पहली जीरो यानी एक्स की जीरोज थ्री बाई टू और माइनस वन बाई थ्री, तो अल्फा की वैल्यू मैं थ्री बाई टू मान लेता हूँ, बीटा की वैल्यू मैं माइनस वन बाई थ्री मान लेता हूँ। आ जाओ भाई अपने वेरिफिकेशन पे, sum minus b by a minus b, ध्यान से देखिएगा ये स्टैंडर्ड इक्वेशन में नहीं है, ये वाली है स्टैंडर्ड में, ये इसके रिस्पेक्ट में। यही मैं कह रहा था बच्चे कहाँ गलती करेंगे, एक तो शुरू में ही कर देंगे जल्दबाजी, पर उन्हें समझ आ जाएगा अरे ये तो आ ही नहीं रहा, फिर उसी इक्वेशन को रख देंगे, फिर स्टैंडर्ड के साथ इक्वेट करेंगे तो वहां गलती हो जाएगी, फिर सोचेंगे अरे मेरी तो जीरोस गलत आ गई। नहीं नहीं, आपने इक्वेशन सही से नहीं लिखी है, स्टैंडर्ड इक्वेशन में होना चाहिए। तो माइनस बी बाई ए, तो माइनस बी लिख दिया, बी की वैल्यू माइनस सेवन है, ए की वैल्यू है सिक्स, तो सेवन बाई सिक्स आ गया। अल्फा प्लस बीटा क्या आ रहा है हमारा सेम, अल्फा है three by two, beta minus, LCM ले लीजिए नीचे सिक्स, तो टू से गया three three nine minus two seven by six. अरे वाह, सम तो आ गया सेम, बिल्कुल सही। प्रोडक्ट हमारा है सी बाई ए, तो सी हमारा क्या था हमारा माइनस थ्री, ए हमारा सिक्स, काटा पिटी माइनस हाफ आ गया। अल्फा इंटू बीटा करते हैं, अल्फा हमारा है थ्री बाई टू, बीटा है minus one by three, three से थ्री काटा माइनस हाफ आ गया, यानी बिल्कुल वेरीफाई हो रहे हैं दोनों, आपके प्रोडक्ट वो जीरोज सही आए थे, वेरीफाई हो चुका है, आंसर आ चुका है, तालियां। फोर्थ पे आ गए हैं, आधा अधूरा लग रहा है ना कि कांस्टेंट तो दिया ही नहीं भाई, बट क्या क्वाड्रेटिक में जरूरी है कांस्टेंट भी हो? हमें सिर्फ क्वाड्रेटिक से मतलब है भाई। सेकंड डिग्री वाला वेरिएबल मिल रहा है तो हम बहुत खुश हैं कि और दो ना दो हम रूट्स निकाल लेंगे। देखो इसमें मैं कैसे आपको बिना उसके रूट्स निकाल के दिखाता हूँ कांस्टेंट। भाई कॉमन ही लेना है ना इसमें, तो डायरेक्ट कॉमन लो, फोर you common ले लेता हूँ मैं, तो फोर you में से यहाँ पे यू बचा, एट you तो यहाँ पे टू पे जाएगा फोर, और you common आ गया। अब यू को एक तो जीरो के इक्वेट हो जाएगा, क्योंकि फोर you को जीरो के इक्वेट करोगे तो यू की वैल्यू जीरो। अब यू को you plus two को जीरो के इक्वेट, you की वैल्यू माइनस टू। वेरिएबल कुछ भी हो, रूट्स हमारे आ ही गए जीरो और माइनस टू। अब सम चेक करते हैं, स्टैंडर्ड फॉर्म में कर लो भाई इसे, फोर you square plus में एट you plus में जीरो, स्टैंडर्ड के इक्वेशन।
यहाँ पे भी यू ही लिख देता हूँ ना, वेरिएबल है, कोई मुश्किल बात भाई। सम है minus b by a, check करो, minus eight by four minus two, alpha plus beta क्या आ रहा है, zero plus minus two minus two, ये तो आ गया हमारा वेरीफाई भाई। Product c by a, c हमारा क्या है ज़ीरो, ए हमारा फोर, ज़ीरो आ रहा है। अल्फ़ा, अल्फ़ा इंटू बीटा करता हूँ, अल्फ़ा हमारा है ज़ीरो, बीटा माइनस टू, ये भी ज़ीरो आ रहा है, वेरीफाई हो गया। देखा आपने इस क्वेश्चन में क्या सीखे, कांस्टेंट ना भी हो आपको सेकंड डिग्री मिल गया तब भी आप कॉमन लेके आप रूट्स निकाल सकते हो, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और पहले वाले क्वेश्चन में हमने सीखा था कि घुमा फिरा के इक्वेशन दे देगा, बट हमें स्टैंडर्ड में लिख लेना है, फिर सॉल्व करना है, आंसर आसानी से आ जाएगा। फिफ्थ पे आते हैं, इसमें तो मिडिल टर्म ही उड़ा दिया भाई, वाह। पर हमें क्या, हमें तो सेकंड डिग्री दिख रहा है ना वेरिएबल, उसको लेके चलते हैं ना। देखो t square minus fifteen is equal to zero. अब भाई इसमें हमें जीरोज निकालने हैं, तो क्या करेंगे जीरोज के लिए, टी को यहाँ रखेंगे, टी स्क्वायर को यहाँ पे फिफ्टीन ले आएंगे। अब टी की वैल्यू क्या आएगी, under root fifteen, under root fifteen है। अब इसको फर्दर सोल्व करेंगे तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, three into five fifteen, but fifteen ही रहेगा, मतलब दोनों हमारे रूट्स के आगे फिफ्टीन, टी की वैल्यू हमारी फिफ्टीन आ रही है। अगर यहाँ पे हम टी की वैल्यू फिफ्टीन पुट करेंगे तो हमारा आ जाएगा प्लस माइनस फिफ्टीन, क्योंकि माइनस फिफ्टीन होगा उसका भी स्क्वायर करेंगे और फिफ्टीन से जाएगा तो फिफ्टीन माइनस फिफ्टीन जीरो आ रहा है, समझ रहे हैं। तो हमारे दो रूट से आ गए। अब सम क्या है हमारा, सम है minus b by a, b mine b क्या है, मिडल टर्म, मिडल टर्म है ही नहीं, जीरो। सम क्या है, minus fifteen plus plus under root fifteen, minus under root fifteen plus under root fifteen zero, sum सही। प्रोडक्ट क्या है, सी बाई ए, सी हमारा क्या है माइनस फिफ्टीन, ए हमारा वन है तो माइनस फिफ्टीन। प्रोडक्ट चेक करते हैं, alpha into beta, minus root fifteen into root fifteen, root से रूट कैंसिल तो माइनस फिफ्टीन बचा, आंसर आ गया, सम प्रोडक्ट हो गया। तो अब आप देख रहे हैं आखिरी तीन क्वेश्चन में इस वाले में हमारी मिडिल टर्म ही गायब थी, बट आंसर तो आ गया ना, समझ रहे हैं, कॉन्सेप्ट समझना है, स्टेप्स हमारे सेम रहेंगे, कॉन्सेप्ट पे ध्यान देना है। सिक्स क्वेश्चन पे आते हैं भाई, इसको जीरो किया, ये बेसिक लेवल का है, थ्री एक्स स्क्वायर। अब बीच वाली टर्म को हमें, इसमें सम क्या बन रहा है हमारा, सम है माइनस वन, प्रोडक्ट क्या बन रहा है थ्री फोर माइनस ट्वेल्व, तो अब हमें बना देंगे इसमें क्या, four x minus three x, ये आप सोच रहे हो क्या मैंने इतनी जल्दी कैसे लिख दिया? थोड़ा दिमाग दौड़ाना पड़ेगा आपको, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तभी ये जल्दी से हिट होता है कि क्या मेरे को लेना चाहिए। यहाँ पे प्लस आएगा, सॉरी, क्योंकि देखो three minus four into three minus twelve, minus four plus three minus one बनेगा, सेटिस्फाई कर रहा है। इन दोनों में से क्या एक्स कॉमन ले सकता हूँ मैं, थ्री एक्स माइनस फोर, इनमें से क्या वन किंग कॉमन, किंग को कॉमन लिया डायरेक्ट, तो एक्स के दो रूट्स आ गए, एक तो माइनस वन, एक four by three. Sum of zeros minus b by a, अब तक तो याद होना, हो जाना चाहिए। माइनस वन, बी की वैल्यू माइनस वन है, ए की वैल्यू थ्री, तो वन बाई थ्री। सम हमें करके देखना, alpha plus beta minus one plus four by three, LCM ले लिया three, minus three plus four क्या आएगा वन बाई थ्री, सही है। Product c by a, c हमारा क्या है माइनस फोर, ए हमारा क्या है three, alpha into beta, product check कर रहे हैं, minus one into four by three क्या आएगा minus four by three, product भी हमारा वेरीफाई हो रहा है। आसान क्वेश्चन है, स्टेप्स ध्यान दिया, कॉन्सेप्ट देखा, खटाक से आंसर आया। सेकंड टाइप पे बढ़ते हैं, मैंने बताया था दो ही टाइप के क्वेश्चन है। अब इसमें हमें ना जीरोस दे रखे हैं। Find a quadratic polynomial each with the given number as a sum and product of its zeros. तो जीरो दे रखे हैं, सम और प्रोडक्ट की फॉर्म में हमें क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनाना है। तो मैं आपको पहले स्टैंडर्ड बता देता हूँ कि कैसे हमें बनाते हैं। तो ये होता है, मैंने बताया था आपको, सम और प्रोडक्ट ले रहे थे ना, वैसे ही लिखना है। एक्स स्क्वायर माइनस, माइनस लगेगा, sum of its zeros x plus product of its zeros, ये कांस्टेंट इज इक्वल टू जीरो, ये हमारा पॉलिनोमियल बनेगा। अब सम ऑफ जीरोस यानी सम इन, इन दोनों का सम, सम करो भाई, one by four minus one, LCM लिया four, one minus four minus three by four, तो x square minus minus three by four x, product, product कर दो, minus four by one into minus one, minus one by four, product क्या आ रहा है plus minus one by four, LCM ले लो इनमें से, four x square minus plus हो जाएगा ना, क्योंकि माइनस माइनस क्या है plus, three x minus one zero, तो ये लो भाई हमारा पॉलिनोमियल बन गया। इसको जीरो को इक्वेट मत ही करना, क्योंकि अब, अब हमें ना इक्वेट करके दिखाना, पॉलिनोमियल बनाना है सिंपल, तो ये हमारा पॉलिनोमियल बन जाएगा, पॉलिनोमियल डिजायर्ड जो हमें चाहिए था।
कंसेप्ट समझे? स्टैंडर्ड मैंने बताया x square minus sum of its zeros into x plus product of zeros. तो हमें सम ऑफ जीरोस कैसे निकालना है, उनके जीरोस का सम करना है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस में उनके जीरोस का प्रोडक्ट करना है, आंसर आ जाएगा। वेरीफाई भी कर सकते हैं इससे। इन दोनों का सम क्या आ रहा है, सम थ्री आ रहा है, प्रोडक्ट माइनस फोर आ रहा है। अब इसके अगर हम रूट्स निकालेंगे ना, वैसे वही स्प्लिट वाला फॉर्मूला लगा के, तो हमारा जीरोस मैच कर जाएंगे। आपको फिर भी यकीन नहीं हो रहा तो मैं करके दिखा देता हूँ। देखिए फोर एक्स स्क्वायर प्लस मैं यहाँ पे फोर एक्स लूँगा, माइनस एक्स लूँगा, माइनस, क्योंकि प्रोडक्ट माइनस फोर है, सम प्लस थ्री है। तो यहाँ पे क्या मैंने फोर एक्स कॉमन लिया तो एक्स प्लस वन, यहाँ पे माइनस वन कॉमन लिया, एक्स प्लस वन, तो क्या आ गई एक्स की वैल्यू, एक तो आ गई माइनस वन, एक आ गई वन बाई फोर। देख रहे हैं सही कंसेप्ट है ये, आपको इसी कंसेप्ट से चलना है और ऐसे ही पॉलिनोमियल बनाना है। प्रैक्टिस करते हैं जल्दी से। सेकंड पार्ट, सब निकालो फटाक से। Root two plus one by three, complex लग रहा है, छोड़ो ऐसे ही छोड़ दो ना, ऐसे ही लिखेंगे क्योंकि कॉम्प्लेक्स दिया है तो हम भी कॉम्प्लेक्स में उन्हें आंसर देंगे। Product root two by three, standard equation बना दो, एक्स स्क्वायर माइनस, अब यहाँ पे इसके बीच में क्या लिखना है, यहाँ पे लिखना है हमें सम, यहाँ पे लिखना है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। तो सम क्या आया था, root two plus one by three, product क्या आया था, रूट टू बाई थ्री। ज़्यादा से ज़्यादा आप क्या करना चाहते हैं, एलसीएम ले लीजिए सिंपलेस्ट फॉर्म में, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस में three root two plus one x plus में रूट टू। लो भाई पॉलिनोमियल बन गया हमारा, आंसर आ गया। कंसेप्ट पकड़ के चलना है, बार बार मैं एक ही बात दोहरा रहा हूँ ताकि आपके दिमाग में घुस जाए। कंसेप्ट है जो है, ये रूट्स अलग आने दो, आपको कंसेप्ट समझ आना चाहिए। X square minus sum of its zeros into x plus product of its zeros, तो ऐसे पॉलिनोमियल बनेगा अगर जीरोस दिए हैं तो। फोर्थ पार्ट सम निकालो भाई, फोर्थ पार्ट सम निकालो जल्दी से। Zero plus root five, root five, product निकालो, जीरो को मल्टीप्लाई करोगे रूट फाइव से जीरो, स्टैंडर्ड इक्वेशन लिखो। यहाँ पे क्या आएगा सम, यहाँ पे क्या आएगा प्रोडक्ट, सम क्या आया था रूट फाइव, प्रोडक्ट क्या आया था जीरो। देख रहे हैं इसमें कांस्टेंट नहीं आएगा हमारा पॉलिनोमियल में, ऐसा क्वेश्चन हमने किया भी था। ये आ गया हमारा पॉलिनोमियल आंसर। एक मिनट भी नहीं लगेगा आपको समझ आ गया तो मन में कर लोगे, डायरेक्ट ऐसे आंसर लिखोगे, सम और प्रोडक्ट ऐसे लिखने की भी जरूरत नहीं होगी। वन वन है, सम जल्दी से निकालो, वन वन है, सम जल्दी से निकालो, sum one one two, product one into one one, x square standard में लिखा, यहाँ पे क्या आता है सम, यहाँ पे क्या आता है प्रोडक्ट, सम हमारा टू था, प्रोडक्ट वन था, पॉलिनोमियल बन गया x square minus two x plus में वन हो गया। आगे बढ़ते हैं, सम निकालो, सम निकालो, minus one by four plus one by four, zero आ रहा है सम, कोई दिक्कत नहीं है। प्रोडक्ट निकालो, minus one by four into one by four, minus one by sixteen, standard form में लिखा। सम यहाँ लिखते हैं, सम हमारा जीरो है, ये हमारा प्रोडक्ट ये है, एलसीएम ले लिया, sixteen x square minus one आएगा क्योंकि ये तो हमारा क्या है पूरा जीरो बन चुका है, तो ये हमारा बन गया पॉलिनोमियल आंसर। अब इसमें सम निकालो, four plus one five, product निकालो four into one four, standard में लिख दिया, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ five x square, sorry sorry five x plus में four is equal to zero, polynomial आ गया। कंसेप्ट समझ आ गया ना आपको? कंसेप्ट देखना है मन में बिल्कुल आ जाएगा, एक दो क्वेश्चन करोगे ना दिमाग में आंसर ऐसे झट से आएगा, आप लिख दोगे पूरे नंबर लाओगे। तो यहीं पे हमारी exercise 2.2 कंप्लीट होती है। दो टाइप के क्वेश्चन थे, एक में हमें रूट्स निकालने थे, वेरीफाई करना था, दूसरे में हमें रूट्स दिए थे, पॉलिनोमियल बनाना था। बहुत ईजी एक्सरसाइज है, आपको प्रैक्टिस कर लेना है। अगर फिर से आपको ये क्वेश्चन देखने हैं, रिवाइंड में टू एक्स पे लगा के जल्दी से प्रैक्टिस कर लीजिए, आप पूरा साल इन क्वेश्चन को नहीं भूलोगे। तो इसी के साथ पढ़ते रहे, आगे बढ़ते रहे। सब्सक्राइब टू WarroomClasses. जय हिंद।